नमस्कार, न्यूज एनसीआर में आपका स्वागत है। मैं हूं धीरज कौशिक। आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत faridabad में आयोजित किए जा रहे 75 दिवसीय इवेंट में रविवार शाम को नाटक रोजांगला का मंचन किया गया। भारत चीन युद्ध पर आधारित इस नाटक में अहीरवाल क्षेत्र के जवानों की टुकड़ी की कहानी को दिखाया गया है, जिन्होंने देश के लिए जान कुर्बान की। कार्यक्रम का आयोजन सेक्टर 8 स्थित सर्वोदय अस्पताल के सभागार में किया गया। रवि मोहन के निर्देशन में मंचित किए गए नाटक रोजांगला में उन्नीस सौ बासठ में चीन की लड़ाई को दिखाया गया है। रोजांगला हिमालय में स्थित एक भारतीय सैनिक चौकी है, जहां का तापमान माइनस में भी काफी नीचे रहता है। वहां पर भारतीय सैनिकों ने किस बहादुरी से लड़ाई लड़ी और परिवार की चिंता किए बिना किस तरह हंसते हंसते देश के लिए जान कुर्बान कर दी, नाटक में इसे बड़े मार्मिक ढंग से दिखाया गया है। मंचन पर बर्फीली पहाड़ियां दिखाते हुए सेट लगाया गया था। नाटक के कुछ दृश्यों ने सभागार में मौजूद लोगों की आंखों को नम कर दिया। संवारिया फाउंडेशन के डायरेक्टर अभिषेक देसवाल ने बताया कि Sanwaria foundation, Sarvodaya foundation, Faridabad industry association, Juneja foundation मिलकर नगर निगम के सहयोग से आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत 75 दिवसीय मेगा इवेंट का आयोजन किया जा रहा है। 2 जून से शुरू हुआ यह मेगा इवेंट 15 अगस्त तक चलेगा। इसके तहत हम हर वीकेंड पर इस तरह के नाटक व देशभक्ति पर आधारित म्यूजिकल नाइट का आयोजन करते रहते हैं।